नमस्कार दोस्तों, योग आयुर्वेद में आपका पुनः स्वागत करता हूं एक नई औषधीय जानकारी के साथ। तो दोस्तों, ऐसी बहुत सारी जड़ी बूटियां या वनस्पतियां होती हैं जो आपको लता के रूप में, पौधे के रूप में या पेड़ के रूप में प्राप्त हो जाती है। तो एक ऐसी ही लता है जो आपको ज़्यादातर रोड के किनारे, पेड़ों के ऊपर या झाड़ियों के ऊपर देखने को मिलती, परंतु हम इसका प्रयोग नहीं जानते, इसके गुण धर्म से अवगत नहीं होते, इसका हम प्रयोग नहीं कर पाते। तो एक ऐसी ही वनस्पति है या जड़ी बूटी है जिसको हम शारवा के नाम से जानते हैं। तो सारवा मुख्यतः दो प्रकार की होती हैं। तो इसमें एक सारवा जिसके पत्र पर सफ़ेद सफ़ेद धारियाँ होती हैं और दूसरी सारवा जिसको हम काली या कृष्ण सारवा के नाम से जानते हैं। तो जो आप सारवा देख रहे हैं ये कृष्ण सारवा है। इसके पत्ते जामुन के पत्ते के समान होते हैं। इसके पत्ते करीब पाँच सेंटीमीटर लंबे होते हैं। तो आप देख लें, इस काली सारवा के बहुत सारे प्रयोग हैं जो हम चर्म रोगों में, स्किन रोगों में जो सारवावध यूज करते हैं वो इस सारवा से बनती है। तो इस कृष्ण सारवा का प्रयोग हम ज़्यादातर स्किन प्रॉब्लम में इसकी जड़ का किया करते हैं। तो आप इस कृष्ण सारवा के बारे में जान लें। इस कृष्ण सारवा के जो फल हैं ये नोकदार मोछों की तरह दिखाई देते हैं और इसके फल के ऊपर आप कहीं भी अगर खरोंच मारते हैं, पत्ता तोड़ते हैं या लता जो भूरे रंग की होती है इसको आप कहीं भी खरोंच मारते हैं तो इनमें सब में दूध निकलता है। और इसके जो पुष्प हैं ये मंजरी में सफ़ेद रंग के होते हैं और ये आपको साल के बारह मास देखने को मिल जाती है। इस कृष्ण सारवा का उपयोग खुजली, कुष्ठ रोग, बुखार, डायबिटीज़, उल्टी, रक्त विकार में अधिक से अधिक किया जाता है। इस सारवा लता को सदा हरी रहती है। ये ये लंबी आरोही लता होती है। इसकी छाल सांवले रंग की होती है। इसकी शाखाएं लाल भूरे रंग की होती हैं। इसके फल सुगंधित एवं हरे, सफ़ेद अथवा बैंगनी वर्ण के होते हैं। इसकी फली बेलनाकार, पतली और 10 से 15 सेंटीमीटर और 4 सेंटीमीटर चौड़ी होती है, जो दो दो फलियों एक साथ लगी होती हैं। इसका बॉटनिकल नाम इकोनोकार्पस फ्रूटोनेस है। इसको हिंदी में काली शार, काली अनंतमूल, दुग्धिका, इंग्लिश में ब्लैक कीपर, संस्कृत में श्यामा, गोपी, कृष्ण सारिवा, उड़िया में सुमाई नोई, कन्नड़ में गोरबीवल्ली, तेलुगु में इकट्टू, तमिल में उदर गोली, बंगाली में श्यामूलता, नेपाली में निल्ला टिग्गा आदि नामों से जानते हैं। आप इस कृष्ण सारिवा को या अनंत मूल को किस नाम से जानते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जाके बता सकते हैं।
इस सारवा का औषधीय प्रयोग की बात करें तो इसको बहुत सारे रोगों को दूर करने के लिए प्रयोग किया जा सकता है। सिर दर्द होने पर आप इसके सारवा के पत्तों को तेल में पकाकर छान लें और इससे आप सिर की मालिश करते हैं तो जिस सिर से जुड़े विकारों में काफ़ी लाभ होता है। रतौंधी होने पर आप इस सारवा का प्रयोग कर सकते हैं। इसके पंचांग का क्वाथ बनाकर आप आँखों की धुलाई करते हैं, इससे आपके रतौंधी की समस्या दूर हो जाती है। आपके दांतों या मुंह से खून निकलना, सूजन होना या गला पका होना आदि समस्या होने पर आप इसका पंचांग का काढ़ा का बनाकर इससे गरारे करते हैं तो आपके दांतों से होने वाला रक्तस्राव, जिह्वा की सूजन आदि की समस्या ठीक हो जाती है। आपके किसी भी शरीर में अगर ऐंठन अकड़न है तो आप इसकी जड़ का काढ़ा बना ले, करीब 10 से 30 मिलीलीटर की मात्रा में आप पिलाते हैं तो आपके अंगों की ऐंठन अकड़न की बीमारी में विशेष लाभ प्राप्त होता है। ये अपच की समस्या को भी दूर करता है। तो आप इसकी जड़ का चूर्ण एक से दो ग्राम की मात्रा में आप सेवन करते हैं तो आपके पेट की जो अपच है वो ठीक करता है। अगर आपको भूख नहीं लगती है, आपको शरीर दुबला या पतला है तो आप इस सारवा का प्रयोग कर सकते हैं। एक से दो ग्राम कृष्ण सारवा की जड़ और 250 mg चित्रक मूल की जड़ आप सेवन करते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी भूख बढ़ जाती है। पेचिस होने पर आप इसके पंचांग का चूर्ण एक से दो ग्राम की मात्रा में सेवन करने मात्र से आपकी पेचिस में विशेष लाभ होता है। बवासीर रोगियों को इस सारवा का प्रयोग अवश्य करना चाहिए। इसकी जड़ का चूर्ण एक से दो ग्राम दही या छाछ के साथ सेवन करने से बवासीर ठीक हो जाती है। किडनी में स्टोन या पथरी हो जाने पर आप इस कृष्ण सारवा की जड़ का चूर्ण दूध के साथ सेवन करें, इससे आपकी पथरी की समस्या ठीक हो जाती है। पेशाब रुक रुक के आना, पेशाब में खून आना या तिल्ली बढ़ जाना, ऐसी समस्या होने पर आप इसका पंचांग का काढ़ा बना लें और 10 से 30 मिलीलीटर की मात्रा में आप सेवन करते हैं तो आपकी तिल्ली का बढ़ जाना, पेशाब में खून आना आदि समस्याएं ठीक हो जाती हैं। जो माताएं बहनें रक्त प्रदर, श्वेत प्रदर या लिकोरिया से ग्रस्त है वो इस सारवा का प्रयोग जरूर करें। आपको एक से दो ग्राम कृष्ण सारवा की जड़ का चूर्ण सेवन करने से आपकी लिकोरिया ठीक हो जाती है। प्रसव के बाद स्तनों को स्वस्थ बनाती है। आप 15 से 30 मिलीलीटर सारवा की जड़ का काढ़ा एक ग्राम पीपली का चूर्ण मिलाकर आप इसका सेवन करवाते हैं तो प्रसव के बाद होने वाली स्तन संबंधित विकारों में विशेष लाभ होता है।
अर्थराइटिस या गठिया होने पर आप इसके पत्तों को तोड़कर इसको पीसकर लेप बनाकर आप गठिया या जोड़ों पर आप लेप करते हैं तो उसमें दर्द में आराम हो जाता है। बारिश के मौसम में हमारे उंगलियों के बीच में छोटे छोटे घाव या फुंसियाँ हो जाती हैं तो आप ऐसे में इसके पत्तों को तिल के तेल में पकाएं और वो तेल आप उंगलियों के बीच में जो घाव है वहाँ लगाते हैं तो वो जल्दी ही ठीक हो जाते हैं। बुखार उतारने के लिए भी आप इस सारवा का प्रयोग कर सकते हैं। इसके पत्ते डंठल सहित और जड़ का काढ़ा आप 30 मिलीलीटर की मात्रा में सेवन करवाने से आपका बुखार ठीक हो जाता है। अगर आपके किसी विशेष अंग पर सूजन है, स्वेलिंग है, तो आप इस कृष्ण सारवा के पत्तों को पीसकर गुनगुना करके सूजन वाले स्थान पर लगाएं। इससे कीड़ों के कारण होने वाली सूजन ठीक हो जाती है। आपको शरीर पर कहीं भी कुष्ठ है, रक्त विकार है या स्किन प्रॉब्लम है तो आप इस सारवा का पंचांग का काढ़ा बनाकर आप पीते हैं तो आपके शरीर से सभी प्रकार के चर्म रोग दूर हो जाते हैं। तो इस सारवा को हम प्रयोग पत्ते, जड़ और इसका पंचांग का करते हैं। तो इसका, इसकी जड़ का बना काढ़ा करीब हम 10 से 30 मिलीलीटर और इसका जड़ का चूर्ण करीब 1 से 2 ग्राम और इसका पंचांग का काढ़ा 15 से 30 मिलीलीटर हम प्रयोग में कर सकते हैं। तो इस कृष्ण सारवा का प्रयोग आप कौन सी बीमारी में किस प्रकार करते हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जाके आप बता सकते हैं। अगर आपको इस कृष्ण सारवा की जानकारी आपको यूजफुल लगे तो आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो हम कल फिर मिलेंगे एक ऐसी ही औषधीय वनस्पति के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।